बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद अनस है, मैं एक मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव हूँ। नाज़रीन, हर शख्स की ख्वाहिश होती है कि उसका कद लंबा हो, वो चार बंदों में बैठा हो तो नज़र आए। तो कद के बारे में दो बातें हैं, एक अच्छी खबर है, दूसरी बुरी खबर है। अच्छी खबर क्या है कि क्या आपका कद बढ़ सकता है? तो इसका जवाब है जी हाँ, आपका कद बढ़ सकता है। बुरी खबर क्या है कि अगर आपकी उम्र 25 साल से 25 इयर्स से ज़्यादा है तो आपका कद बढ़ने के चांसेस ना होने के बराबर हैं। नाज़रीन, हमारे जिस्म में एक हार्मोन होता है जिसे कहा जाता है H G H, human growth hormone. नाज़रीन, इस हार्मोन के क्या काम है जिस्म में, गौर से सुन लें। जब हम Exercise करते हैं तो Exercise के बाद ये हमारे टिश्यूज़ को रिपेयर करता है, हमारे मसल्स को रीबिल्ड करता है। नंबर दो, ये हमारी हड्डियों की डेंसिटी को इम्प्रूव करता है। डेंसिटी क्या होती है? एक पाँच इंच का टुकड़ा फोम का है, एक पाँच इंच का टुकड़ा ईंट का है। तो फोम की निस्बत ईंट भारी होगी, ईंट की डेंसिटी ज़्यादा है। इसी तरह ये हार्मोन हमारी हड्डियों को भारी करता है, मजबूत करता है। नंबर थ्री पे ये क्या काम करता है? ये इंक्रीज़ Exercise कैपेसिटी, ये हमारी Exercise का स्टेमिना इंक्रीज़ करता है। नंबर फोर पे reduce risk of cardiovascular disease, ये हमारे दिल की बीमारियों की के रिस्क को कम करता है। नंबर फाइव पे इम्प्रूव इरेक्टाइल डिसफंक्शन, मर्दाना कमज़ोरी को कम करता है। नंबर सिक्स पे इन्हांस कोग्निटिव फंक्शन, ये हमारे दिमाग के निज़ाम को बेहतर करता है। इसीलिए जवानों को बूढ़ों की बातें बुरी लगती हैं। हालांकि जवानों को बूढ़े लोगों की बातों पे तहम्मुल करना चाहिए क्योंकि उनका दिमाग भी जवान होता है। नंबर सात नंबर सात पे बेटर स्लीप, ये हार्मोन, ये जो ग्रोथ हार्मोन है, ये हमारी स्लीप को, हमारी नींद को बेहतर करता है। तो नाज़रीन, हमारा ख़्याल ये होता है कि अगर हमारे वालिदैन का कद लंबा है तो हमारा कद लंबा होगा। अगर हमारे वालिदैन में से किसी एक का कद छोटा है या दोनों का कद छोटा है तो हमारा कद लंबा नहीं होगा। ये बिल्कुल गलत है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हाँ, अगर आपके माँ और बाप दोनों का कद लंबा है तो ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका कद भी लंबा होगा। लेकिन अगर आपके माँ बाप में से किसी का कद छोटा है या दोनों का कद छोटा है तो इसका ये मतलब नहीं कि आपका कद नहीं बढ़ सकता, क्योंकि कुछ मिनरल्स हैं जो कि जिनकी कमी से हमारा कद छोटा रह जाता है और कुछ लाइफस्टाइल ऐसा है कि जिसकी जिसकी वजह से हमारा कद छोटा रह जाता है। तो नाज़रीन, आज मैं उन्हीं मिनरल्स के बारे में, उसी लाइफस्टाइल के बारे में बात करूँगा। तो सबसे पहले जो कि हमारे कद को छोटा रखने में अहम किरदार अदा करता है वो है Zinc की deficiency, deficiency of zinc. जिन लोगों में Zinc की deficiency होती है उनका कद अक्सर छोटा रह जाता है। तो जल्दी से नोट कर लें कि Zinc किन चीज़ों में होता है और किन चीज़ों से Zinc की deficiency होती है। नाज़रीन, रेड मीट में Zinc होता है, इसके अलावा सी फूड्स में Zinc होता है, अंडे में Zinc होता है। और Zinc की deficiency किस तरह होती है? चीनी के ज़्यादा इस्तेमाल से, स्ट्रेस से, परेशानी से Zinc की deficiency होती है। Caffeine से, Caffeine बहुत अहम चीज़ है, ये एनर्जी ड्रिंक्स, कोल्ड ड्रिंक्स में और कॉफ़ी में Caffeine बहुत ज़्यादा मिकदार में पाई जाती है। इसके अलावा अल्कोहल से, Smoking से और Whole grains से, इससे हमारे जिस्म से Zinc डिप्लीट होता है, ख़ारिज होता है। नंबर दो, नंबर दो पे नाज़रीन मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताऊंगा जो कि आपके ग्रोथ हार्मोन को बड़ी तेज़ी से इंक्रीज़ करेगी, बूस्ट अप करेगी, और वो चीज़ है स्प्रिंटिंग। स्प्रिंटिंग कहते हैं कि एकदम से चंद ही सेकंड में तेज़ी से भागना। जो बच्चे पबजी खेलते हैं वो बड़े अच्छे तरीके से स्प्रिंटिंग को जानते होंगे। तो अपने बच्चों को पार्क में लेके जाएं, उन्हें भगाएं, दौड़ाएं, उन्हें के दौड़ें, 20 से 30 सेकंड के लिए उन्हें तेज़ दौड़ाएं। उसके बाद नाइन्टी सेकंड, नब्बे सेकंड के लिए उन्हें रेस्ट दें और फिर दौड़ाएं। इस तरह आठ दफ़ा करें, रोज़ाना आठ दफ़ा करें। ये आपके ग्रोथ हार्मोन को, वो जो इंजेक्शन लगते हैं, ये ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लगते हैं, उनसे भी डबल आपके ग्रोथ हार्मोन को बूस्ट अप करेगा। लेकिन ये मुश्किल काम है, कोई कोई कर पाएगा। इसके अलावा Deep sleep बहुत ज़रूरी है। नींद हमारे कद को बढ़ाती है, नींद हमारे कद को बढ़ाती है। बहुत ज़रूरी है लंबी नींद लेना। क्यों? क्योंकि हमारे हमारा कोर्टिसोल लेवल नींद की वजह से कम होता है, हमारा स्ट्रेस का लेवल कम होता है। तो रात को नौ से सुबह छः बजे तक या ईशा से ईशा के बाद सो जाएं और सुबह फजर से पहले उठ जाएं। आठ नौ घंटे की मस्त नींद आपको बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा Protein बहुत ज़रूरी चीज़ है नाज़रीन। Protein आपने लेनी है, लेकिन हेल्दी Protein लेनी है, गलत Protein नहीं लेनी। सोयाबीन वाली जो Protein है, ये लोबिया वाली, ये Protein नहीं लेनी। आप रेड मीट ले सकते हैं, बहुत अच्छी Protein है। इसके अलावा आप आ, ये अंडों में Protein है, इसके अलावा जो सी फूड्स हैं उनकी Protein ले सकते हैं।
नेक्स्ट जो चीज़ है वो है फैट्स। नाज़रीन, फ़ैट हमारे जिस्म के लिए बड़े ज़रूरी हैं, लेकिन हेल्दी फ़ैट, ये जो Vegetable oils हैं, सीड ऑयल्स हैं, ये वाला फ़ैट बिल्कुल नहीं, जैसे कि कैनोला ऑयल और सनफ्लावर ऑयल, इसके अलावा कॉर्न ऑयल, ये ऑयल वाला फ़ैट नहीं लेना। हेल्दी फ़ैट जिनमें ये कोकोनट ऑयल है, इसके अलावा ऑलिव ऑयल है, इसके अलावा नट्स जो हैं आलमंड और ये अखरोट, बादाम, ये बहुत ज़रूरी हैं हमारे जिस्म के लिए, हमें फ़ैट मुहैया करने के लिए। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आपने परहेज़ करना है। परहेज़ किन चीज़ों से करना है? आपने Smoking से परहेज़ करना है, अल्कोहल से परहेज़ करना है, एनर्जी ड्रिंक्स से, कैफ़ीन्स से आपने परहेज़ करना है। इसके अलावा Vitamin D3 बहुत ज़रूरी है, अपने बच्चों को धूप में निकालें, धूप में खेलने दें, बहुत तेज़ धूप नहीं, सुबह की या शाम की या सर्दियों की धूप। अगर धूप से Vitamin D3 मिल जाए तो बहुत बेहतर है, लेकिन अगर आप धूप में नहीं निकाल सकते तो उन्हें Vitamin D3 के सप्लीमेंट्स ज़रूर दें। कैप्सूल मिल जाते हैं, इसके अलावा बच्चों के लिए ड्रॉप्स भी होते हैं, तो Vitamin D3 भी कद बढ़ाने के लिए बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, ये चंद चीज़ें थी, इनको नोट कर लें, अभी से कर लें, अभी टाइम है, दोबारा ये टाइम नहीं आएगा। अगर आपकी उम्र 25 साल से कम है तो आपके पास टाइम है, उसके बाद ये दोबारा कभी नहीं आना।